जै श्रीराम भक्त गणो आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर यम्राज की मिर्ट्यू का रहष्य जानकर चोग जाएंगे आप कहते हैं काल भरम ने या कहें कि सर्वोच इश्वर ने मनुष्य को मिट्टी से देवताओं को प्रकास से और देवताओं की विप्रित शक्तियों को आख से बनाया ये भी माना जाता है कि कोई भी आत्मा विकास करम में आगे बढ़कर ही इत्तर देवी या देवता बनती ये भी माना जाता है कि प्राचिन काल में सभी देवता से सरीर धर्ती पर ही रहते थे और उनी का तब सासन भी था देवताओं में और अस्रों में यो दोता रहता था ये भी कहा जाता है कि उसकाल के मनुष्य या देवतुले लोगों की उम्र पांसो वर्स होती थी ये जानने के बाद अब हम जानते हैं कि मिर्त्यू के देवताय अम्राज की मिर्त्यू कैसे हुई और उससे पहले अगर आप इस कथा को सुन रहे हैं तो इसे पूरा सुनिएग वेद कहते हैं कि जो जनम लेता है चाहे वो मिटी का रूप मनुष्य हो या परकाश का रूप दीरता या अगरी रूप में रम राक्षस सभी को मरना होता है ये अलग बात है कि कोई सो वर्स में जाकर मरता है तो कोई हजार में लेकिन दूसरा सरीर सभी को धारन करना इसी तरह पुराणों में 14 इंद्र की तरह अब तक 14 यम्राज भी हो चुके हैं वेद और पुराणों की धारना में बहुत फर्क है पुराणों के अन्मसार बहुत से देवी या देवताओं की स्रिष्टी संचालन है तुछ पर मेश्वन ने भिन-भिन कारियों के लिए न् इंदु मानते हैं कि प्रमा हमें इस त्रिष्टी में लाने वाले हैं, विश्णु हमें पालने वाले हैं और शिव ले जाने वाले हैं, इसी तरह इंद्र बारिश, बिजली और युद्ध को संचालित करते हैं, अगनी सभी आउती को ले जाने वाले देवता हैं, सूर्य पती हैं मित्र देव और देवगण सभी के बीच संपर्क का कारे करते हैं काम देव और रती स्रिष्टी में परजिनन किरिया को आगे बढ़ाते हैं दीती और दीती को भूत भविष्श्य और चेतना की दीवी कहा जाता है शिव पूत्र गरनेश जी को देवगुनों का दिपती और देवतवी अव्यपृती के बद्रचन नाशक हैं रिद्धी सिद्धी नामत दो पत्निया हैं उनकी, कार्टिके विर्टा के देवता हैं, ये समस्त देवताओं के सेनापती हैं, नारण देवताओं के रिशी तरह चिरन जीवी हैं, उतीनों लोकों में आते जाते रहते हैं, ये देवताओं के संदेश वाक और गुपचर हैं, स्रिष्टी में घटित होने वाली सभी घटनाओं की जानकारी देव विशी नारण के पास होती है अंत्वे देवताओं के सबसे शक्ति साली देव राम दूत हनुमान अभी भी सैसरीर है ने चिरन जीवी होने का वरदान प्राप्त है उनका नाम मात्र लेने से सभी तरह की बूरी शक्तियां और संकट खतम हो जाते हैं इसी तरह यम्राज स्रिष्टी में मिर्ट्यों के देवता है स्रिष्टी के प्राणियों की भोतिक सरीर के नश्ट हो जाने के पाद उनकी आत्माओं को उचित इस्थान पर पहुचाना नहींगा काम चित्रगुप्ट संसार के लेखा जोखा रखते हैं और यम्राज स्वर्गत था नरक के बीच का ताल मेल बनाते हैं सवाल उठता है कि मिर्ति tutto के दिरता यम राज की कैसे हो सकती है तो वो जानते हैं कि संबंध में बिन-विर्णन मिलते हैं कहा जाता है कि अल्गता है कि प्राचीन का ल में श्यूवत राज राज ऑज करते थे गुरिद्ध होने पर राजा सवेत पुत्र को राज सोब कर गोदावरी नदी के तठ पर एक गुफा में सिवली की स्थापित कर शिव की आराधना में लग गए अब वे राजा सवेत से महा मुनी सवेत बन गए एक निरजन गुफा में मुनी ने शिव वक्ती का परकास पहलाया था शिव मुनी को ना कोई रोब था और ना कोई शोब था इसलिए उनकी आयू पूरी हो चुकी है इसका भाज भी उने नहीं हुआ उनका सारा ध्यान शिव वक्ती नलगा रहता था वो अवय होकर अगवान शिव का पाठ करते रहते थे कि रोम रोम में शिव का नाम पटी धवनित होता रहता था आयू समाफ्त होने के बाद यंदूतों ने मुनी के प्राण लेने के लिए मिरेत के गुफाव में प्रवेज किया तो गुफा के द्वार पर ही उनके अगren इस्थिल हो गये उनके गुफा के द्वार पर ही खड़े होकर श्वेतमोनी की परतिक्षा करने लगे कैते हैं जब यंदूत बलपुर्वक्ष्वेतमनी को वहां से ले जाने लगे तो स्वेट अब तक यहां क्यों नहीं आया, तुम्हारे दूद्ध भी अभी तक नहीं लोटे हैं, अभी कापते हुए यम्दूटों ने यम्राज की पास जाकर सारा हाल सुनाया, मिर्त्यु देव की मिर्त्यु का समाचार सुनकर, क्रोधित यम्राज ने हाथ में यम्दन लेकर, पैसे पर सवार होकर, अपनी सेना के साथ वहां पहुँचे, इधर सिवजी के सभी गण मौझूट थे, यम्राज जब बलबुर्वक्त स्वैपूनी को ले जाने लगे, अब सेनापति कार्तिकेय ने शक्ति अस्त्र यम्राज पर छोड़ा, जिससे यम्राज की भी पिर्त्यु हो गई, जम्दूतों ने बगवान सूर्य के पास जाकर सारा समाचार सुनाया, अपने पुत्य पिर्त्यु का समाचार सुनकर भगवान सूर्य परमाजीव देवताओं के साथ उस स्थान पर आए, तब देवताओं ने भगवान संकर की इस्तुती की, तब भगवान शिव परकट हो गए, उनकी जटा में गंगा रमन कर रही थी, दुजाओं में पुकार आज सूर्य के पुत्र हैं, वे लोगपाल हैं और आपने ही इनकी धर्म और अधर्म वैस्ता के नियंत्रित के रूप में जुत्ती की थी, इनका वद सही नहीं है, इनके बिना स्रिष्टी का कार्य संभव हो जाएगा, अतै सहना सहित इने जीवित कर दे, नहीं तो ऐ विव नहीं होता, स्वय में अम्राज और उनके दूतों का उनकी और देखना भी पाफ है, इनके अम्राज के लिए ये रहस्ता की गई है, कि वे भवतों को प्राण नहीं ले सकते, पिर भगवान शिव ने देवताओं की बात मान कर इनका प्राण दान दे दिया, शिव जी की आजे, मुझे भी तुमने जीत लिया है, अब मैं तुम्हारा अनुगामी हूँ, तुम भगवान शिव की और से मुझे अवे परदान करो, शिव मुनी नहीं अम्राज से कहा, वक्त तो विद्रप्रता की मुद्धी होते है, आपके वैसे ही सत्य बुरुष परमात्मा की सर विश्राम की विजय तो होती ही है, शिव पी शिव लोग चले गए, ये इस्थान गोद्वी के तट पर मुर्ट्यून जे पिर्थ कहलाता है, मुर्ट्यू को कोई जीत नहीं सकता, स्वैं भर्मा भी, चुत्र युभी के अंत में मुर्ट्यू के द्वारा प्रम भ्रम में लीन हो जाते हैं, लेकिन भगवान शिव ने अने एक बार मुर्ट्यू को प्राजित किया है, इसलिए वे मुर्ट्यून जे हैं, और काल के भी काल, महाकाल कहलाते हैं, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, और आप महाकाल के सच्चे भक्तों, चैनल को लाइट, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, चैसलिए लाइट,